हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Alexa के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, Alexa का नाम अक्सर आपने टीवी एडवर्टाइजमेंट में या फिर अगर आप इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर कभी ना कभी सुना होगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ये जो डिवाइस है Alexa आखिर है क्या, कैसे ये डिवाइस काम करता है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी अपील है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं इस Alexa के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, Alexa एक डिवाइस है जो कि अमेज़न जो कंपनी है उसके द्वारा लॉन्च किया गया है। यहाँ पर ये जो डिवाइस है इसको हम डिजिटल वॉइस असिस्टेंट डिवाइस कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये एक ऐसा डिवाइस है जिसको अगर आप अपना ऑपरेट करते हैं तो यहाँ पर इससे आप किसी भी तरह का कोई सवाल पूछ सकते हैं। मान के चलिए आपने कुछ क्वेश्चन करना है इससे, जैसे आप गूगल का इस्तेमाल करते हैं वहाँ पर आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आपकी डिस्प्ले पर आती है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो वॉइस के थ्रू मिलेगी। यानी कि आप इस डिवाइस को ऑन करने के बाद अगर अपनी वॉइस के जरिए कोई भी क्वेश्चन करते हैं, जैसे मान के चलिए what is day of today, यानी कि आज कौन सा दिन है, अगर ये सवाल करते हैं तो वहां से आपको एक फीमेल की वॉइस में रिप्लाई आएगा और वो रिप्लाई आएगा जो आप सवाल पूछेंगे उसके बदले में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो डिवाइस है Alexa, इसको आप अपने मोबाइल के साथ ऑपरेट कर सकते हैं आसानी से। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, जो आपके घरों में जो स्मार्ट होम होते हैं, जो स्मार्ट घर होते हैं, उनके अंदर कुछ अप्लायंसेस होते हैं जो कि ऑटोमेटिकली वर्क करते हैं। ऐसे में ये जो Alexa है उन सभी अप्लायंसेस के साथ कनेक्ट हो सकता है, उनको रिमोटली कह सकते हैं एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आपके जो डोर्स होते हैं, दरवाजे होते हैं जो ऑटोमेटिक खुलते हैं बंद होते हैं, उनको आप इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं। आपके म्यूजिक सिस्टम्स हो गए, इनको आप कनेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो एयर कंडीशनर्स हो गए घर के, इनको यानी कि एसी हो गया, उसको कनेक्ट कर सकते हैं, उसको ऑपरेट कर सकते हैं चालू करने के लिए, बंद करने के लिए, या फिर आपको कोई टेम्परेचर एडजस्ट करना है उसके लिए। तो यहाँ पर आपके जो मोस्टली जो आपके रिमोट डिवाइसेस होते हैं, जो स्मार्ट डिवाइसेस होते हैं, उनको आप इसके साथ आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो Alexa है इसका काम करने का तरीका ये है कि ये जो डिवाइस है इंटरनेट से कनेक्टेड रहता है। इंटरनेट से कनेक्टेड रहने की वजह से इसका जो कनेक्शन है वो सर्वर के साथ होता है और आप सभी को पता है कि जो सर्वर्स होते हैं उनके अंदर जो इन्फॉर्मेशन होती है, जो भी इंटरनेट पर सर्च करते हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन सर्वर्स के पास होती है। तो फ्रेंड्स आप इसको एक ऐसा डिवाइस समझ सकते हैं जो आपको कह सकते हैं हर तरीके का सवाल का जवाब दे जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स इसकी जो एक अलग बात है कि आपको डिस्प्ले नहीं करेगा, डिस्प्ले भी कर देगा, लेकिन आपके पास अगर ऐसा कोई डिवाइस है जिसको इसके साथ आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं, मान के चलिए स्मार्ट टीवीज हो गए हमारे, उनको इसके साथ आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं, उसके साथ इसको यूज़ करेंगे तो डिस्प्ले पर आपको वो इन्फॉर्मेशन भी दिखाई दे जाएगी। लेकिन अगर आप सिर्फ इसको यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको एक फीमेल की वॉइस में आपको सारे आंसर्स मिल जाएंगे। फिर चाहे आप कोई म्यूजिक प्ले करने के लिए बोलें, फिर चाहे आप कोई क्वेश्चन इससे पूछें, किसी भी तरह का क्वेश्चन कि आज क्या मौसम है, आज कौन सा दिन है, या फिर कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं वो यहाँ पर भी आप प्राप्त कर सकते हैं Alexa के जरिए। तो फ्रेंड्स ये था कंप्लीट एक छोटा सा ओवरव्यू Alexa के बारे में कि Alexa एक वॉइस असिस्टेंट डिवाइस है। यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगा, कि अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया क्या होता है तो यहाँ पर आप उसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे आपके मोबाइल के अंदर गूगल असिस्टेंस होता है, वो एक फीचर है मोबाइल के अंदर और ये एक अलग डिवाइस है जो उसी फीचर पर काम करता है। आप गूगल असिस्टेंट पर कुछ भी सर्च करते हैं, कुछ भी बोलते हैं अपनी भाषा में, यानी कि आपको अगर तेलुगु आती है, कोई गुजराती भाषा आती है, तो आप उसमें उससे कनेक्ट कर सकते हैं, उससे कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो कुछ इसी तरीके से ये वहाँ पर जो फीचर है उस फीचर को एक डिवाइस के अंदर लाया गया है और उस डिवाइस का इस्तेमाल करके आप इस फीचर को यहाँ पर आसानी से इस्तेमाल कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसके प्राइस की, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो यहाँ पर आप 3000 से स्टार्टिंग है, लगभग 3000 अगर आप स्पेंड कर सकते हैं तो आप इसको आसानी से बाय कर सकते हैं। और इसकी जो रेंज है वो काफ़ी ऊपर तक चली जाती है, 10 से 15,000 की रेंज में भी आपको मिल जाएगा। तो ये आपके अकॉर्डिंग है कि आपको किस बजट में आपको ये अगर खरीदना है तो लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करूंगा आज की इस वीडियो से आपको ये समझ में आ गया होगा Alexa है क्या और ये कैसे काम करता है। तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको भी दबा दें ताकि जो हमारी आने वाली वीडियोस हैं आप उनको मिस ना करें। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।